ओम श्री गनेशा नमा दोस्तों ओम गनपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने बाले हैं 13 जून रवीवार आज के कन्या रासी के देनिक रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको साफधान रहना होगा और साथ ही इनका बिजनेश और वेफसाइट कैसा रहेगा कैरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त के महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरूपने से पहले मेरी आप लोगोस रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पर नई है तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटिफिसिंग की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर नई नई महत्पून वीडियो पहुंच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आपकी रासी वालों का आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपका दिन सांदार रहेगा कारोबार में आपको फायदा हो सकता है लेकिन आपको अपने खर्चों पर कंट्रोल रखना होगा आपके सोचेवे काम पूरे होंगे जियां दोस्तों आपके काम से जीवन साथी प्रसंद हो सकते हैं ओफिस में आपको कोई नई बड़ी जिमेदारी मिल सकती है आज आप पर काम के बूज के अधिक्ता हो सकती है जिसके वज़े से आप ठकान महसूस करेंगे लेकिन आप सारी चीजों को बहतर करेके से संबाल लेंगे आपको लेन देन से फायदा भी हो सकता है किसी काम में अनुभवी की सला आपके लिए बहतर साबित हो सकती है जियां दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी नेगिटिव बातों के बारे में आप जो भी काम करें काफी सोच समझ कर करें हो सके तो किसी वरिष्ट की सला वस्सल ले बूलने से पहले थोड़ा सोच ले कहीं ये बात सामने वाले को बुरीना लगे आज जीवन साती से अन्बन हो सकती है किसी यात्रा को लेकर अब बात कर लेते हैं आपके व्यवसाय और केरियर के बारे में आपका आर्थिक पक्ष पहली की अपेक्चा और मजबूत होगा व्यापाई वर्क को अतानक से कोई बड़ा धनलाब हो सकता है आपका पूरा ध्यान अपनी केरियर को आगे बढ़ाने में रहेगा कारिये चत्र में आपको अच्छी खासी सफलता भी मिल सकती है जिया दोस्तो बहुत से को बहतर बनाने के लिए आप नई कदम ठाएंगे दोस्तो बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में आपके परिवार में खुशियों का माहुल बना रहेगा आप परिवार वालों के साथ कहीं गूमने फ्रिने का प्लान भी बना सकते हैं परिवार की रिस्तों में इससे मजबूती आएगी माता पिता का सिर्वात आपको प्राप्त होगा भाई बैनों में आपसे इसने बढ़ेगा प्यार बढ़ेगा घर परिवार में खुश्यों का माहुल बना रहेगा आपको अपने विरोधियों से बचकर रहना होगा जीवन साथी के साथ आप अपने रिष्टों को लेकर ज्यादा भावुख हो सकते हैं विवाई जातकों के लिए दिन अच्छा रहेगा आपका जीवन साती आपकी मदद के लिए तैयार रहेगा जीवन साती को लाबगा अवसर प्राप्त होगा आपकी किसी से मुलाकात दोस्ती में भी बदल सकती है धामपते जीवन काफी प्रेमपूर्ण बना रहेगा जिना दोस्तो आपका स्वास्त कैसा रहेगा स्वासंबंदी समस्याओं से दूर रहने के लिए आप रोजाना व्यायाम करें जिससे पेरो और हातों में सूजन और दर्द की समस्या से बचा सके ये समस्याओं मौसम परिवर्दन से उत्पन हो सकती है आपके लिए भैतार होगा नियमित योग करें वियायम करें प्रणायम करें और पून रूप से स्वस्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाई अवश्य करें सुभै इसनानादी के पश्चात सुद्वस्त्र धारण कर सूरिय देव को जैलर पित करें और साथ में 108 बार इस मंत्र का जाब करें ओम सूरिय देवाय नमा ओम सूरिय देवाय नमा इसके पश्चात अपनी सामर्थ के अनुसार जरूर्द मंद की मदद करें दान करें ऐसा करने से आपकी समी मुच्छाएं और मनो कामनाई पूर होंगी दोस्तों आपको सूरी देव का स्वरात प्राप्त हो कमेंट में जे सूरी देव से लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगर में हो